रिजॉर्ट टाइप के जो फार्म हाउस बने हुए हैं उनमें कुछ कॉमर्शियल एक्टिविटी हमें चलती हुई मिली है, उनका भी जल्दी हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। इनको नोटिस दे रखे हैं ऑलरेडी हमने, वो कानूनी कार्रवाई होगी।
जैसे जैसे गर्मी का पारा बढ़ने लगा है, वैसे वैसे ही अरावली की रायसीना पहाड़ी पर अवैध रूप से कॉमर्शियल एक्टिविटी करने वाले फार्म हाउसों का धंधा भी जोर पकड़ने लगा है। लेकिन अफसोस की बात तो यह है कि युवाओं के बीच सरेआम नशा परोसने वाले व खुलेआम अय्याशी कराने वाले इन फार्म हाउसों को ना तो नगर परिषद द्वारा सील किया जा रहा है और ना ही स्थानीय पुलिस इनके खिलाफ कोई कार्यवाही करने के लिए तैयार है। ऐसा भी नहीं है कि इन फार्म हाउसों पर होने वाले काले कारनामों के बारे में पुलिस को कोई जानकारी ना हो, लेकिन उसके बाद भी कार्यवाही करने के नाम पर पुलिस आंखों पर पट्टी बांधकर बैठी हुई है। हद तो उस समय हो जाती है जब स्थानीय लोगों द्वारा पुलिस को अवैध रूप से रेव पार्टी व अय्याशी करने की सूचना दी जाती है, लेकिन सूचना देने के बाद या तो पुलिस पहुंचती ही नहीं है और अगर पहुंचती भी है तो उससे पहले ही उसकी सूचना फार्म हाउस तक पहुंचा दी जाती है। सूचना मिलते ही फार्म हाउस संचालक द्वारा पुलिस के पहुंचने से पहले ही पार्टी करने वाले लोगों को किसी दूसरे फार्म हाउस में शिफ्ट कराकर फार्म हाउस के अंदर किए जा रहे पूरे खेल को खत्म करा दिया जाता है। पुलिस अपनी खाना पूर्ति करके वहां से बेरंग लौट आती है। अब इसे पुलिस के फार्म हाउस मालिकों के साथ मिलीभगत कहें या फिर फार्म हाउस मालिकों की दबंगई कहें।
कुछ ऐसे फार्म हाउस भी हैं जहाँ पे कॉमर्शियल एक्टिविटी की जा रही है, अवैध रूप से स्विमिंग पूल वगैरह बने हुए, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई?
नगर परिषद सोहना कनिष्ठ अभियंता के पद पर कार्यरत हूँ, मुजफ्फर जई नाम है। हमने चेयरमैन साहब के साथ एक पहाड़ों पर जाकर निरीक्षण किया है, मौका निरीक्षण किया है।
आपको दिखाई दे रहा ये नजारा सोहना नगर परिषद के अधीन आने वाली रायसीना की अरावली पहाड़ी पर अवैध रूप से कॉमर्शियल एक्टिविटी करने वाले उन फार्म हाउसों का है, जिन फार्म हाउसों के अंदर जहां एक तरफ बड़े-बड़े स्विमिंग पूल बनाए गए हैं, वहीं अय्याशी करने के लिए हट से लेकर बड़े-बड़े एयर कंडीशनर रूम तैयार किए गए हैं। यहां पर आने वाले लोगों से हजारों रुपए सुविधा के नाम पर वसूले जाते हैं और इनकी आप ऑनलाइन बुकिंग भी करा सकते हैं। यहां पर आपको सभी सुविधाएं मिल जाएंगी, लेकिन जैसी सुविधा आपको चाहिए उसके हिसाब से भुगतान करना पड़ेगा। इतना ही नहीं, यहां पर रेव पार्टी से लेकर आप किसी भी तरह की पार्टी आयोजित कर सकते हैं। बता दें कि इन फार्म हाउसों को सोहना नगर परिषद द्वारा कई माह पहले नोटिस भी थमाए गए थे, लेकिन इनके खिलाफ कार्रवाई करने के नाम पर आज भी परिषद के हाथ खाली है। इन फार्म हाउसों पर नकेल कसने के लिए फिलहाल सोहना नगर परिषद के अधिकारियों ने एक बार फिर हुंकार भरी है, जिन्होंने चेयरपर्सन प्रतिनिधि व नगर पार्षदों के साथ मिलकर अरावली पहाड़ी पर अवैध रूप से कॉमर्शियल एक्टिविटी करने वाले फार्म हाउसों का निरीक्षण किया, जिन्होंने निरीक्षण के दौरान देखा कि दर्जन भर से अधिक फार्म हाउसों के अंदर कॉमर्शियल एक्टिविटी की जा रही है।
रिजॉर्ट टाइप के जो फार्म हाउस बने हुए हैं उनमें कुछ कॉमर्शियल एक्टिविटी हमें चलती हुई मिली है, उनका भी जल्दी ही हम कानूनी कार्रवाई करेंगे उसके ऊपर।
जी, तो फिलहाल अब क्या कार्रवाई आपकी रहेगी?
फिलहाल इनको नोटिस दे रखे हैं ऑलरेडी हमने, वो कानूनी कार्रवाई होगी।
बता दें कि गत वर्ष सोहना अरावली की पहाड़ी पर स्थित एक फार्म हाउस के अंदर उस समय एक दिल्ली निवासी व्यक्ति की हत्या कर उसको स्विमिंग पूल के अंदर फेंक दिया गया था, जिस समय वह एक पार्टी में शरीक होने के लिए यहां पर आया था। जिस मामले में पुलिस ने फार्म हाउस मालिक के साथ मिलीभगत करके उसकी पत्नी के बयान पर स्विमिंग पूल के अंदर डूबकर मौत होने का मामला दर्ज किया था, लेकिन मेडिकल रिपोर्ट में चोट मारकर हत्या करने का खुलासा हुआ था। इस मामले में पुलिस द्वारा आज तक भी फार्म हाउस मालिक के खिलाफ कोई कार्यवाही अमल में नहीं लाई गई, जबकि इस फार्म हाउस के अंदर फिलहाल नया स्विमिंग पूल बनाया जा रहा है और अवैध रूप से बोरवेल भी किया गया है। हालांकि फिलहाल देखना इस बात का होगा कि संबंधित विभाग के अधिकारियों द्वारा फिलहाल रायसीना के अरावली पहाड़ी पर कॉमर्शियल एक्टिविटी करने वाले फार्म हाउसों के खिलाफ कार्यवाही कर इन्हें कब तक सील किया जाता है। hariyanavardaan के लिए सोहना से संवाददाता विशाल राघव की रिपोर्ट।
देश व प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए hariyanavardaan चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें।